हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों आज के हम एक और नई वीडियो में आपके साथ इस वीडियो में बात करने वाला हूं, यूपी में अट्ठावन हज़ार वैकेंसी निकली है, अट्ठावन हज़ार एक सौ नवासी। तो इतनी बहुत बड़ी वैकेंसी निकली है, इसी के बारे में बात करेंगे। यूपी पंचायत यूपी पंचायत में वैकेंसी निकली है, ठीक है, इसी के बारे में बात करेंगे फुल डिटेल में, कैसे क्या फॉर्म भरा जाएगा और जो भी डिटेल में, ठीक है, क्या आपकी क्वालिफिकेशन होगी, कितनी फ़ीस लगेगी, कैसे सिलेक्शन होगा, सब कुछ डिटेल में देखेंगे, ठीक है। तो ये यूपी में वैकेंसी निकली है, ठीक है, करीब अट्ठावन हज़ार से भी ज़्यादा वैकेंसी है, ठीक है। संख्या, ये नोटिफिकेशन संख्या देख लीजिए और इस ये नोटिफिकेशन आया, इस नोटिफिकेशन को पढ़ते हैं पूरा। तो ये आया आपका पच्चीस जुलाई को, और क्या कह रहा है आगे देखते जाओ, ठीक है। इसमें क्या है ये देखो, ये दसवें नंबर पे देखो, दसवें नंबर पे क्या लिखा है। तो ये वैकेंसी निकली है आपकी Panchayat Sahayak, ठीक है, accountant cum data entry operator की चयन की आवश्यकता है, ठीक है। ग्राम पंचायत कार्यालय को पूर्व में संचालित करने के जो प्रयास किए गए हैं वे पूर्ण सफलता के साथ लागू नहीं हो पाए हैं, क्योंकि प्रदेश की अट्ठावन हज़ार से अधिक ग्राम पंचायतों में लगभग ग्यारह हज़ार आठ पंचायत सचिव कार्यरत हैं। अतः प्रत्येक ग्राम पंचायत में प्रतिदिन इनकी उपस्थिति संभव नहीं है, ठीक है। इनकी उपस्थिति क्या है, संभव नहीं है प्रत्येक पंचायत ग्राम ग्राम पंचायत में, ठीक है। तो ग्राम सचिवालय के सफल क्रियान्वयन के लिए यह आ, ये मतलब वैकेंसी निकाली गई है। किन किन पदों पर, तो यह सहायक accountant cum data entry operator, इनकी आवश्यकता के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है। अब आगे देखते हैं आगे क्या है। Panchayat Sahayak accountant cum data entry operator के चयन की प्रक्रिया। तो चयन कैसे होगा, तो ये ये नोटिफिकेशन में दिया है, पूरा पढ़ते हैं। Panchayat Sahayak अकाउंटेंट एंट्री ऑपरेटर की नियुक्ति के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित करने की सूचना ग्राम पंचायत के प्रधान द्वारा जारी की जाएगी तथा यह सूचना ग्राम पंचायत कार्यालय के सूचना पटल पर प्रकाशित की जाएगी और सूचना के प्रसारण के प्रसारण के डुग्गी पिटवाकर मुनादी भी ग्राम पंचायत में कराई जाएगी। मतलब जाहिर सी बात है वो मतलब उसके ग्राम प्रधान के द्वारा बताई जाएगी, ठीक है। अच्छा, सूचना के प्रकाशन की तिथि पंद्रह दिन तक आवेदन पत्र ग्राम पंचायत अथवा संबंधित विकास खंड कार्यालय एवं जिला पंचायत अधिकारी कार्यालय में जमा कर सकते हैं। देखो आपको फॉर्म भरना है, ठीक है, मैं अभी बताऊंगा फॉर्म कैसे भरना है। तो उस फॉर्म को आपको कहाँ पे जमा करना है, आपको यहाँ पे, ठीक है, जिला पंचायत अधिकारी के पास या फिर प्रधान के पास या फिर एक और है, ठीक है, वहाँ पे जमा करना है, अभी बताऊंगा। और ये कह रहा है कि आगे देखते हैं, आवेदन पत्र सादे कागज़ पर शैक्षिक अर्हता, आयु एवं जाति संबंधी प्रमाण पत्र के साथ प्रस्तुत किए जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये पूरा नोटिफिकेशन दिया है, इसको मैं डाल दूंगा टेलीग्राम ग्रुप पे, वहाँ पे जाके इसको पढ़ लेना पूरे को। मेन बात ये है कि ये वैकेंसी आपकी निकाली गई है किस पे, accountant cum data entry operator और सहायक, और इसकी जो क्वालिफिकेशन है कौन-कौन भर सकता है, तो देखो इसको जो ट्वेल्थ पास हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। मेरिट की बात करें तो इसमें मतलब सिलेक्शन की बात करें तो इसमें मेरिट लगाई जाएगी, जो आपके हाई स्कूल और इंटर के जो मार्क्स होंगे उसके आधार पर ये नियुक्ति है, ठीक है। और ये संविदा पर है, जो संविदा होती है उसके आधार पर ये वैकेंसी निकली है। और इसमें अगर हम उसकी बात करें आयु की, तो आयु दी है एक जुलाई को अठारह वर्ष अधिकतम नहीं, अठारह वर्ष से आपकी चालीस वर्ष तक होनी चाहिए। और जो आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाता है उसके हिसाब से दिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये वैकेंसी है और इसमें आरक्षण भी मिलेगा आपको। और सबसे बड़ी बात, मेन इम्पोर्टेंट बात ये है कि भाई जिस गांव के आप हो वहीं, मतलब जिस गांव के हो उसी गांव में आप ये फॉर्म भर सकते हो, ठीक है, उसी गांव की आपको पद मिलेगा। और ये संविदा पर है तो इसमें आपकी सैलरी भी कम है, छः हज़ार रुपये करीब सैलरी है, ठीक है। तो आगे और देखते हैं, आगे ये, ये दिया है कोविड नाइन्टीन से संबंधित, इसको अच्छी तरह पढ़ लेना क्या है। मानदेय ये दिया, देखो ये देख लो, संविदा पर अपनी सेवाएं ग्राम पंचायत को उपलब्ध कराने वाले Panchayat Sahayak अकाउंटेंट एंट्री ऑपरेटर को ग्राम पंचायत के द्वारा उसकी सेवाओं के बदले में छः हज़ार रुपये प्रति माह का भुगतान किया जाएगा भाई। उक्त धनराशि के भुगतान ग्राम पंचायत द्वारा वित्त आयोग की धनराशि, और ये इस तरह से सब कुछ दिया है, ठीक है। तो अगर गांव में रहते हो मान लो, ठीक है, कोई काम नहीं, मतलब गांव में ही रहते हो तो छः हज़ार रुपये, ठीक है, कुछ काम तो होगा नहीं इसमें ज़्यादातर है, ठीक है। किसका काम है, कम सहायक का है, accountant cum data entry operator, तो नॉर्मली काम है। और आगे क्या दिया है और देखते हैं, ये पूरा नोटिफिकेशन दिया है, पूरे नोटिफिकेशन को आप पढ़ लेना। और भी जो भी इम्पोर्टेंट है, जो भी आपका जो डाउट है वो आप पूछ लेना। सिलेक्शन बता ही दिया कैसे होगा आपका, मेरिट के आधार पर सिलेक्शन होगा और ये उसके द्वारा बताया जाएगा, प्रधान के द्वारा। और आगे ये देखो ये क्या है, ये है आपकी ग्राम पंचायत से संबंधित समस्त दस्तावेजों के कार्यालय में उपलब्धता, विभिन्न योजनाओं स्रोतों से प्राप्त होने वाली धनराशि का विवरण, निर्गत आदेश, ठीक है, बीपीएल परिवारों की सूची, विभिन्न योजनाओं के कुछ नहीं, ठीक है। आगे देखो तो ये इतना ही है, ठीक है। अब फॉर्म कैसे भरना है, ठीक है, तो फॉर्म के बारे में अभी इसके बाद वीडियो बताऊंगा। देखो ये क्या है आपका, सामग्री का विवरण प्रति इकाई, ओके।
तो चलो फॉर्म के बारे में बताऊंगा, फॉर्म आपको कैसे फिल करना है, ठीक है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे। पूरा ऑफलाइन फॉर्म है, पहले बता दूं। और इसमें जो फीस लगेगी वो आपकी बिल्कुल जीरो फीस है, एक रुपया भी नहीं लगेगा। और क्या है ये कार्य, ग्राम पंचायत द्वारा Panchayat Sahayak accountant cum data entry operator के लिए आवेदन पत्र आमंत्रित करने की सूचना ग्राम पंचायत की सूचना पट मुनादी द्वारा कराया जाना है। तीस जुलाई से एक अगस्त तक क्या है, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तुरंत इसके बाद लाने वाला हूँ कि फॉर्म को कैसे फिल करना है, ठीक है।